किसान भाई हो यहाँ फेंडर पे आपको पूरी LED सेट अप में इसका पार्किंग लाइट और इंडिकेटर लाइट को अच्छे तरीके से कंपनी ने डिजाइन किया है वहीं इसकी क्लच की बात की जा तो इसमें आपको अस्टेंडर डूल क्लच मिलने वाला है जो की काफी बड़े डाइमेटर के साथ इस्टेक्टर में बनाया है साथ में यहाँ पे आपको टू अस्टेप में काफी बड़िया तरीके से मजबूती में चर्णने के लिए फूट्रेस्ट को डिजाइन किया हुआ है वहीं आपको काफी बड़ा सा यहाँ पे मिलता है इसका hydraulic oil filter जिससे इसकी pressure काफी अच्छे तरीके से maintain रहती है और hydraulic lifting को बरकरा रखती है साथ में यहाँ पे आपको engine oil filter company दे रही है जिससे filtering capacity काफी नहांस होती है साथ में आपको यहाँ पे मिलता है 12 volt 42 ampere का काफी heavy duty का अल्टर train किया हुआ है जिससे आपको बहतर performance instructor में मिलने वाला है वहीं आपको dual acting balancing rod के साथ अच्छे में आपको power steering company दे रही है जो कि यहाँ पे अच्छे shield के साथ इसमें साथ में आपको यहाँ पे मिलता है front adjustable axle जिससे आप multipurpose work instructor से कर सकते हैं यहाँ पे आपको mounting काफी अच्छ तरीक साथ में hub को काफी अच्छ तरीके से design की हुई है वहीं ADDC liver की बात की जातो है यहाँ पे आपको two liver के साथ control में दिया हुआ है जिससे instructor में बहतर performance जुताई में आपको मिलने वाला है साथ में rear auxiliary wall control को यहाँ पे company ने liver को place किया हुआ है जिससे sit के बगल में use करना काफी असान ह यहाँ पे किसान भाईयो आपको मिलता है अच्छे quality की brake जो की इस ट्रक्टर में आपको fully oil immerdisk brake मिलने वाली है साथ में यहाँ पे accelerator pedal को company ने काफी बढ़िया तरीके से design किया हुआ है वहीं आपको यहाँ पे parking brake को hand से काफी अच्छे तरीके से usable में design किया हुआ है आपको इस इस ट्रक्टर में company दे रही है water separator जो कि बारिस के दिनों में ट्रक्टरों के लिए काफी useful होता है साथ महीं यहाँ पे आपको मिलता है तीन cylinder inline boss company का pump जो कि pump के segment में number one heavy duty में mark किया जाता है साथ महीं किसान भाईयो आपको इस ट्रक्टर में मिलता है single diesel filter जिसकी diesel filtering capacity company ने काफ किसान भाईयो आपको dry type dual element के साथ इसमें मिलने वाला है जिसको company ने काफी enhance और बेहतर performance के साथ इस ट्रक्टर में design किया हुआ है वहीं front में यहाँ पे आपको काफी बढ़ीया तरीके से chrome treatment के साथ इस ट्रक्टर में farm track की बेजिंग की हुई है साथ में यहाँ पे chrome treatment का ही 50 मे आपको यहाँ पे बढ़ीया सा logo देखने को मिलेगा साथ में किसान भाईयो इस ट्रक्टर में काफी बढ़ीया सा फ्रंट में जाली दिया है और यहाँ पे आपको power max का काफी बढ़ीया सा बेजिंग देखने को मिलेगा यहाँ पे काफी बढ़ीया तरीके से 50 का का काफी ब पावर मस में आता है जो की इस ट्रक्टर की ब्रांडिंग यहाँ पे की हुई है यहाँ पे किसान भाई हो इसकी पाउर एसिरिंग'll टेंक को कमपनी ने सेपरेट रखा है जिससे इसकी पाउर एसिरिंग की PORFORM Marco और Behr Battle हो जाती है…. INTERM पर dual आपको hydraulic के साथ इसका bonnet open मिलेगा वहीं इसकी इंजन की बात की जा तो 52 HP के टेगरी में 3 सिलेंडर 314 CC का 200 Nm heavy duty torque वाला इस ट्रेक्टर में company engine दे रही है इसकी cooling system की बात की जा तो यहां आपको एक लीटर का coolant cool reservator देखने को मिलेगा और साथ में ही इसकी radiator की बात की जा तो काफी बड़े segment में इसमें radiator को design की हुए है जिससे बहतर performance tractor दे सके इसकी fuel tank capacity की बात की जा तो company इसमें आपको offer कर रही है 55 लीटर का काफी बड़ा सा diesel tank जिससे आप refueling किये बीना लंबे समय तक इस tractor से कारे कर सकते हैं साथ में dashboard को analog और digital में design किया हुआ है जिसमें आपको temperature meter fuel information कितने गंटर tractor चली है सारा information आपको इसमें देखने को मिलेगा वहीं इसकी steering grip को काफी बढ़िया तरीके से usable में इस ट्रक्टर में design किया हुआ है साथ में यहाँ पे आपको ignition cue को operate करने के लिए काफी बढ़िया से और engine stop switch और यहाँ पे headlight switch को company दे रखा है वहीं आपको मिलता है यहाँ पे 12 bolt का काफी बढ़िया सा mobile charger socket वहीं इसकी gearbox की बात की जा तो आपको इसमें side shift content में इसके साथ दिया हुआ है जिसमें आपको right lever में 1,2,3,4 और reverse gear option देखने को मिलेंगे किसान भाईयो आपको इसमें मिलता है 8 forward और 2 reverse gear option साथ में यहाँ पे left lever में आपको किसान भाईयो हाई लो का यहाँ पे अच्छे grip के साथ gear दिया गया है जिसे operate करना काफी असान है structure में वहीं किसान भाईयो आपको इसकी PTO lever की बात की जा तो काफी बढ़िया तरीके से इसमें दिया गया है जिसमें आपको structure में multi PTO मिलने वाला है rear night visibility के लिए किसान भाईयो यहाँ पे गोल में आपको काफी बढ़िया से halogen head lamp के साथ company दे रही है जिससे आप night में अच्छे तरीके से कारे कर सके वहीं आपको पूरी LED में यहाँ पे मिलता है इसका indicator light और brake light जो की data running light के साथ में साथ में ही यहाँ पे आपको number plate के लिए एक additional light company दे रही है वहीं इसके rear tire size की बात की जा तो आपको इसमें 1428 का काफी भारी भर कर मिलता है साथ में रीम को यहाँ पे multi load के लिए काफी अच्छे तरीके से heavy duty में इस ट्रक्टर में company ने design किया हुआ है यहाँ rear में किसान भाईयो आपको यहाँ पे company काफी अच्छे तरीके से 2 लिटर का bottle holder दे रही है साथ में reflector काफी बढ़िया तरीके से radio में safety के लिए इस ट्रक्टर में अच्छे quality की design की हुई है वहीं मटगाड पे किसान भाईयो आपको यहाँ पे छोटा सा toolbox मिलता है जिसमें आप अपने range को अच्छे तरीके से रख सकते हैं साथ में ही आपको यहाँ पे मिलता है दो-दो auxiliary valve जिससे आप आज के जमाने के modern तरीके का implement चला सकते हैं साथ में ही इस ट्रक्टर में आपको advanced technology के साथ इसकी ADDC को design किया हुआ है जिससे आपको खेतों की जुताई काफी बढ़िया इस ट्रक्टर से होने वाली है जो कि इस ट्रक्टर में आपको 3 link के टॉप लिंग के साथ company दे रही है यहां इसकी hydraulic की बात की जा तो किसान भाईयो आपको मिलता है 3 linkage adjustable के साथ काफी heavy duty में जिसकी maximum load उठाने की छमता company ने 1800 kg का रखा हुआ है साथ में ही इसके channel को company ने काफी बढ़िया तरीके से adjustable में design किया हुआ है जो की axle के साथ काफी बढ़िया तरीके से attach किया हुआ है इस ट्रेक्टर में किसान भाईयो आपको मिलता है 42 HP output के साथ इसमें PTO जिससे आप multi work की इस ट्रेक्टर से कर सकते हैं यह था review किसान भाईयो आज का farm track 50 power max का अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होते कि आप मेरे चैनल को subscribe कर दें like करके bell icon को दबा कर all notification on करके और comment हमें जरूर बताएं ताकि अगले वीडियो में मैं किस ट्रेक्टर का वीडियो आपको ले करा